क्या Double Dating कर रहे हैं munawar faruqui? एक साथ दो दो नावों पर सवार है मुनव्वर, इसके साथ भी थे और उसके साथ भी थे मुनव्वर। उसको बोला था हमारा रिश्ता टूट चुका है, लेकिन वो बोल रही है ऐसा हुआ ही नहीं था, हमारा रिश्ता तो कभी टूटा ही नहीं था। अब आप लोग कंफ्यूज मत होए, हुआ कुछ ऐसा है कि स्टैंड अप कॉमेडियन मुनव्वर और इस वक्त जो Bigg boss 17 के घर में है मुनव्वर, उनका जो रिलेशनशिप स्टेटस है उसे लेकर बवाल मच गया है। और वो कैसा बवाल मचा चलिए वो भी आपको बता देते हैं, किसने किस पर इल्ज़ाम लगाए हैं वो भी आपको बता देते हैं। अब आप लोगों ने उनके बारे में सुना होगा, मॉडल और एक्ट्रेस ayesha khan, उन्होंने सीरियस एलिगेशंस लगाए हैं munawar faruqui के अगेंस्ट और उन्होंने कहा है कि मुनव्वर दो लड़कियों को एक टाइम पर डेट कर रहे थे। एक लड़की तो ayesha khan जिन्होंने यहाँ पर ब्लेम किया है मुनव्वर को, और दूसरी लड़की Nazila-Sitaishi. तो यहाँ पर अ, ayesha khan का कहना है कि मुनव्वर मुझे भी डेट कर रहे थे और नाजिला को भी डेट कर रहे थे। अब हुआ कुछ ऐसा है कि Bigg boss के घर में अभी कंटेस्टेंट के रूप में मुनव्वर हैं और काफ़ी अच्छे, अ, दिख रहे हैं, काफ़ी अच्छी उनकी स्ट्रेंथ नज़र आ रही है Bigg boss के घर में, काफ़ी अच्छा उनका गेम प्ले है, काफ़ी अच्छे से वो खेलते हैं और लोग उन्हें पसंद भी कर रहे हैं और स्ट्रॉन्ग फैन फॉलोइंग भी है उनकी। अ, घर के अंदर भी, अ, उनका अच्छा सा बॉन्ड देखने को मिलता है, घर के अंदर भी सबसे बनाए रखते हैं, ज़्यादा किसी से लड़ते नहीं हैं और मतलब ऐसा देखा जाता है कि सबके साथ वो बनाकर रखते हैं और अगर किसी से बिगड़ती भी है तो उस लेवल पर नहीं बिगड़ती कि आप दोबारा बात भी ना करो, तो मतलब लोगों को वो पसंद आ रहे हैं। अब यहाँ पर मुनव्वर की यहाँ पे खबरें थी कि वो ओपन रिलेशनशिप में है Nazila-Sitaishi के साथ, लेकिन एक लड़की है यानी कि ayesha khan है जिन्होंने ये रिवील किया कि मुनव्वर उनको भी डेट कर रहे थे। ayesha khan ने मुनव्वर पर ये इल्ज़ाम लगाए हैं Double Dating के और उन्होंने कहा है, एक्चुअली वो एक पॉडकास्ट में थी जहाँ पर उन्होंने इस बात का खुलासा किया। आयशा ने कहा कि Bigg boss के घर में एक कंटेस्टेंट है जिसने मुझे म्यूजिक वीडियो के लिए मैसेज किया था। तो यहाँ पर उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन जैसे उन्होंने बोला ना कंटेस्टेंट है Bigg boss के घर में, तो सबको पता चल गया और सबका इशारा मुनव्वर पर गया। तो, अ, आयशा बोलती हैं अपने एक पॉडकास्ट में, अ, तो बोलती हैं कि एक कंटेस्टेंट है Bigg boss के घर में जिन्होंने मुझे मैसेज किया था म्यूजिक वीडियो के लिए कि हम म्यूजिक वीडियो शूट कर रहे हैं, तो मुझे पता था मुनव्वर के बारे में, इसलिए मैंने म्यूजिक वीडियो के लिए ये बोल दिया। अब वीडियो तो बना ही नहीं कभी, वो वो कह रही वीडियो तो कभी बना ही नहीं, लेकिन उसने मुझे बोला था कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। तो फिर आयशा ने बोला धीरे धीरे मुझे भी प्यार होने लगा, तो फिर हम दोनों रिलेशनशिप में आए और जब वो रिलेशनशिप में था तब उसने मुझे बोला कि उसका जो पास्ट रिलेशनशिप था वो अब टूट चुका है, अब हमारे बीच में कुछ नहीं है। आयशा ने ये भी बोला कि जब वो Bigg boss में जा रहे थे तब मैंने उनकी गर्लफ्रेंड के साथ सोशल मीडिया पर उनकी फ़ोटोज़ देखी थी और तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि वो दी-, अ, दी-, दूसरी लड़की को भी डेट कर रहे हैं, मेरे साथ भी हैं और वो किसी और लड़की के साथ भी। आयशा ने ये सारी बातें आ, उनकी गर्लफ्रेंड नाजिला को भी बोली। साथ ही साथ आयशा ने ये भी बोला कि उन्होंने इस बात को लेकर उनकी जो गर्लफ्रेंड है नाजिला उससे भी बात की और उसने बोला कि जब वो बिग बॉस के घर से आ जाएंगे तो वो दोनों शादी कर लेंगे। लेकिन एक रीज़न यहाँ पर चाहिए कि नाजिला मुनव्वर को सपोर्ट क्यों नहीं करी। ayesha khan ने इतना कुछ बोल दिया लेकिन नाजिला जो है वो सामने नहीं आई, उन्होंने कुछ नहीं बोला। अब इसके कुछ कारण हो सकते हैं। कारण ये हो सकते हैं कि आयशा ने पॉडकास्ट में मुनव्वर का नाम नहीं लिया और इसलिए भी ये क्यास लगाए जा रहे हैं कि नाम नहीं लिया, लेकिन लोगों को पता है कि हाँ वो मुनव्वर के बारे में बात कर रही है, मे बी नाम नहीं लिया इसलिए नाजिला ने कुछ नहीं बोला हो। लेकिन सवाल तो अब ये भी खड़ा हो रहा है क्योंकि नाजिला का जो इंस्टाग्राम पेज है वो दिख नहीं रहा है, शायद उन्होंने अपना अकाउंट डिलीट कर दिया। फैंस उनसे बार बार पूछ रहे थे कि उन्होंने मुनव्वर के सपोर्ट में कोई पोस्ट क्यों नहीं शेयर किया, मुनव्वर बिग बॉस के घर के अंदर है, आयशा ने इतना कुछ बोल दिया, आपने उनको सपोर्ट क्यों नहीं किया, उनसे ये सवाल किए जा रहे थे क्या उनका रिश्ता खत्म हो गया, ये सवाल किए जा रहे थे। नाजिला ने इस बारे में चुप्पी साधे रखी, उन्होंने कुछ नहीं बोला। इससे पहले मतलब ये सब होने से पहले उन्होंने एक नोट लिखा लिखा था जिससे लगा कि उनका इशारा मुनव्वर की ओर ही है। उन्होंने लिखा था, एक बात जो मैं कहना चाहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जान ले कि ऑनलाइन सब कुछ वैसा नहीं होता जैसा दिखता है और कोई भी इतना प्यार और नैतिक रूप से सही नहीं जितना वो होने का दिखावा करता है। तो यूजुअली आजकल जो लोग हैं जो जैसे दिखाते हैं कि हम ये हैं, हम ये हैं, हम आपसे प्यार करते हैं, वो वैसे नहीं होता जिसका जिक्र यहाँ पर नाजिला ने किया और इशारा शायद मुनव्वर की तरफ किया गया था। फिलहाल ये सब चीज़ें हो रही हैं। आयशा ने यहाँ पर ब्लेम लगाया है, इल्ज़ाम लगाया है कि मुनव्वर डबल डेट कर रहे थे, जिस वक्त वो मेरे से डेट कर रहे थे उसी वक्त वो नाजिला के साथ भी थे। अब ये देखना होगा कि फिलहाल मुनव्वर तो बिग बॉस के घर के अंदर है और मन्नारा के साथ भी उनका काफ़ी अच्छा बॉन्ड देखने को मिलता है। मनारा और मुनव्वर में काफ़ी अच्छी दोस्ती नजर आती है। फिलहाल अब जब मुनव्वर बाहर आएंगे तभी उनका जो पक्ष है वो सामने आएगा। लेकिन इस बीच उनकी जो गर्लफ्रेंड है नाजिला सिताइशी ने अपना जो इंस्टाग्राम अकाउंट है वो डिलीट कर दिया है और सोचने वाली बात है कि अब ये सब क्यों हुआ है। क्या आपको लगता है कि ayesha khan ने ये सब पब्लिसिटी के लिए किया या फेम में आने के लिए किया है, या सच में इसमें गलती मुनव्वर की है? आपको क्या लगता है वो हमें कमेंट करके बताएं और तमाम इसे और जानकारी के लिए हमारे चैनल NewsBook के साथ जुड़े रहें।